Hello students, welcome to Study Circle 2.0। So कैसे हैं आप सभी लोग? I hope बहुत ही बढ़िया होंगे। सो दोस्तों, हम लोग आज पढ़ने वाले हैं डिज़ाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर, और जो हमारा ये डिज़ाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर है ये Civil Engineering का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, ठीक है। तो ये जो सब्जेक्ट रहेगा दोस्तों, हमारे यहाँ जो यूपीवीटी वाले बच्चे रहेंगे फाइनल ईयर के, यानी कि सिक्स सेमेस्टर के, उनके लिए बेनिफिशियरी है। और इसके साथ ही साथ जो भी अदर बोर्ड्स के स्टूडेंट्स हैं और Civil Engineering से हैं तो उनके लिए भी ये सब्जेक्ट बेनिफिशियरी है, ठीक है। और इसका जो कंप्लीट प्रिपरेशन है आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो इसकी भी आप लोग चिंता बिल्कुल छोड़ दीजिएगा, बस आप लोगों को कुछ भी नहीं करना दोस्तों, चैनल से ज्वाइन हो जाना है और अपनी जो प्रिपरेशन है उसको आपको जो है कंटिन्यू कर देना है, ठीक है। आपको सारे वीडियोज़ जो है प्ले लिस्ट में मिल जाएंगे, तो आप वहाँ जा करके चेकआउट जरूर करें। और भी जो आपके अदर सब्जेक्ट हैं आपके ही सेमेस्टर से रिलेटेड, ठीक है, तो उनको भी चेक करिए। आपके जो जूनियर हो, सीनियर हो, जो भी हो, उनको भी बताइए, क्योंकि उनके भी सब्जेक्ट्स आपको प्ले लिस्ट में देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। और सिविल के ही नहीं, आपको अदर ब्रांचेस के भी वीडियोस जो है मिल जाएंगे। तो एक बार चैनल के बारे में दूसरे लोगों को भी ज़रूर शेयर किया करें। चलिए, तो आज दोस्तों हमें करना क्या है, जो हमारा चैप्टर चल रहा था दोस्तों वेल्ड जॉइंट, तो उस वेल्ड जॉइंट में हम लोगों ने आपको दोस्तों फिलेट वेल्ड की डिज़ाइन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन कराए थे, है ना। और कितने क्वेश्चन कराए थे, एक क्वेश्चन कराए थे, ठीक है। आपको सबसे पहले हम डिज़ाइन पढ़ाए थे, ये देखिए पूरा डिज़ाइन पढ़ाए थे। डिज़ाइन पढ़ाने के बाद ये नहीं था, एक सेकेंड, हाँ ये था, देखिए पूरा डिज़ाइन पढ़ाए थे, ये देखिए पूरा डिज़ाइन। उसके बाद एक न्यूमेरिकल लगवाए थे, ये वाला पूरा का पूरा। और उसी के बाद आज हम लगाएंगे हमारा जो दूसरा न्यूमेरिकल होगा वो, एक सेकंड कहाँ चला गया भाई, ये रहा, एक सेकंड ये रहा, ठीक है। ये वाला न्यूमेरिकल लगाएंगे हम आज, ठीक है। तो कल हम एक लगा चुके थे डिजाइन पे बेस्ड, आज हम जो हमारा दूसरा क्वेश्चन होगा वो लगाएंगे, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान दीजिएगा। देखिए कुछ क्वेश्चन होते हैं कैलकुलेशन पर बेस्ड, जो कि हमारे मन को बहुत भाते हैं भाई, कि हमने आज बीस न्यूमेरिकल लगाए, तीस न्यूमेरिकल लगाए, बट कैलकुलेशन पर बेस्ड लगाओगे तो मज़ा नहीं आता। न्यूमेरिकल लगाओ और कॉन्सेप्ट पर बेस्ड लगाओ तभी बहुत मज़ा आता है भाई लगाने को, और मेरे को लगवाने में भी मज़ा आता है, ठीक है। क्योंकि सेम टाइप के क्वेश्चन तो पचास भी कर लो तो उतना मज़ा नहीं आएगा, हालांकि प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी, ठीक है, और उस टाइप के क्वेश्चन पे पकड़ हो जाएगी। लेकिन अगर आप लोग बीस टाइप के क्वेश्चन लगा रहे हो, वो भी अलग-अलग कॉन्सेप्ट के साथ, तब बात ही कुछ अलग है। तो ये क्वेश्चन जो दूसरा है ना, ये भी आपका एक अलग कॉन्सेप्ट के साथ है। जो पिछला क्वेश्चन था वो बहुत अलग था, ये उसी के जैसा है बट कुछ अलग होगा इसमें। चलिए पढ़ते हैं पहले तो क्वेश्चन को, दोनों ही लैंग्वेज में दे रखा है। बोला है दिए गए चित्र में, ये आपको एक चित्र दिया गया है, दिए गए चित्र में फिलेट वेल्ड का अभिकल्पन करिए। आपको किसका अभिकल्पन करना है, किसका डिजाइन करना है, फिलेट वेल्ड का। ये फिलेट वेल्ड ही तो दिया है। अरे एक प्लेट के ऊपर दूसरी प्लेट आकर के कुछ इस तरीके से आपने वेल्ड कर दी है, फिलेट वेल्ड ही तो है, ठीक कर लेंगे। बोला है यदि फिलेट वेल्ड का माप सिक्स एम एम हो, मतलब जो साइज ऑफ वेल्ड दिया है सिक्स एम एम दिया है, ठीक है, इसके बाद एफ एस का वैल्यू ये दिया है, एफ टी का वैल्यू ये दिया है आप लोगों को, ठीक है। इंग्लिश में बोला है design of fillet weld of given figure if size of weld is six M M, ठीक है। और एफ एस एफ टी का वैल्यू ये आपको यूज़ कर लेना है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, थोड़ा सा इसको समझने की ज़रूरत है पहले फिगर को, है ना। ये क्वेश्चन पूरा फिगर से समझ में आएगा। देखिए इन्होंने काम क्या कर रखा है कि आपकी दोस्तों यहाँ पर एक तो है मेन प्लेट, ठीक है, या आप इसको गसेट प्लेट बोल लीजिए। जैसे मैं इसको बोल देता हूँ, ये जो मेरी प्लेट है ये मेरी गसेट प्लेट है। मेन प्लेट की जगह गसेट प्लेट सबसे बढ़िया रहेगा। ये मेरा क्या है, गसेट प्लेट। गसेट प्लेट सबको पता होगा, एक कनेक्टिंग प्लेट होती है। हालांकि इसके बाद ही टेंशन मेंबर जो चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं तो गसेट प्लेट के बारे में बहुत अच्छे से लिखवा भी देंगे, ठीक है। क्या होती है ये प्लेट, कैसे इस पर मेंबर आगे जुड़ते हैं, कैसे जोड़ने चाहिए, लाइन ऑफ एक्शन एक रखनी चाहिए या अलग अलग, ठीक है, सब बताएंगे, तो आप कंटिन्यू रहिए बस, ठीक है। तो ये था आपका गसेट प्लेट, ये आप देख पा रहे होंगे, ये इसका प्लान है, ये एलिवेशन है। तो ये जो आप देख पा रहे हैं ये वाली प्लेट जो बीच में लगी हुई है, ये गसेट प्लेट है। इसके ऊपर आपने एक जो है दोस्तों प्लेट रखी हुई है, ये जो आप प्लेट देख रहे हैं ना, ये ऊपर वाली है, और इसी के नीचे भी एक प्लेट रखी है, ये ध्यान रखना, एक गसेट प्लेट के ऊपर और जस्ट उसी के नीचे आपने एक प्लेट रखी है, मतलब दो प्लेटों को वेल्ड कर रखा है, ध्यान रखना इस चीज़ को। पिछले क्वेश्चन में एक प्लेट के ऊपर एक प्लेट रखी थी और बस यहाँ से वेल्ड कर दिया था, यहाँ से वेल्ड कर दिया था, बट यहाँ हमने नीचे से भी प्लेट लगा रखी है, तो यानी चार जगह वेल्डिंग की हुई होगी अगर हमने साइड साइड पे वेल्डिंग करी हुई है। थोड़ा बहुत समझे कि नहीं समझे? एक प्लेट के ऊपर आप दूसरी प्लेट रखो, जैसे एक प्लेट ये है मेरी सपोज करके, इसके ऊपर मैंने ये दूसरी प्लेट रखी, ठीक है, ये ध्यान से देखो। तो जब मैं वेल्डिंग करूँगा तो यहाँ कर दूंगा और यहाँ कर दूंगा, लेकिन सपोज करके मैं इसी के नीचे एक एक प्लेट और रख दूँ ऐसे, तो फिर से मुझे यहाँ वेल्डिंग करनी होगी यहाँ। अगर मैं केवल साइड साइड की बात करूँ तो मतलब मुझे चार जगह वेल्डिंग करनी होगी, समझे कुछ ध्यान से। चलिए इतनी बात समझ गए। अब यहाँ पे पता है बोला क्या गया है, बोला ये गया है कि जो आपकी ये गसेट प्लेट है इस पर इस डायरेक्शन में आपका कितना बीस हज़ार के जी का जो है टेंसाइल लोड आ रहा है, और ये जो बीस हज़ार के जी का लोड है ये आधा आधा ले रहे हैं, कौन कौन, ऊपर वाली मेन प्लेट और नीचे वाली भी प्लेट, आधा आधा, मतलब दस हज़ार ये ले रहा है, दस हज़ार के जी का ये ले रहा है, ठीक है। आप लोग समझना इस चीज़ को। एक के जी हमारा जो होता है वो nine point eight one newton के बराबर होता है, इसको आप लगभग दस मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसमें न्यूटन में भी आप चेंज कर सकते हो, यानी अगर ये आपका बीस हज़ार है तो ये फिर आपका सीधा कितना हो जाएगा, दो लाख हो जाएगा, और ये आपका कितना है, आपका दस हज़ार है तो फिर सीधा एक लाख हो जाएगा। ये ध्यान रखिए न्यूटन में अगर चेंज करोगे तो, ठीक है। तो अब आपको करना है इसकी डिज़ाइन, और डिज़ाइन का सीधा सा मतलब वही है कि साइज ऑफ बेल्ट क्या रखना है, तो साइज ऑफ बेल्ट तो पहले तो उसने दे रखा है तो उसको नहीं निकालेंगे हम लोग। इसके बाद हमें बेल्ट लेंथ कितनी रखनी है ये हम ज्ञात करेंगे, लैप कितना रखना है वो हम ज्ञात करेंगे। तो यही सब चीज़ें ज्ञात करना डिज़ाइनिंग का ही एक पार्ट होता है, तो वही हमें करना है इस क्वेश्चन में भी। तो सबसे पहले तो हम देखेंगे कि हमें दिया क्या क्या गया है, ठीक है, उसके बाद आपको समझाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लो थोड़ा सा, ये तो फिगर है, यहाँ पे लिख लेते हैं, ठीक है। गिवन क्या क्या है, तो गिवन क्या क्या है ध्यान से देखिए, साइज ऑफ बेल्ट हमें दिया है और इस टाइप के दो क्वेश्चन है, ध्यान रखना, मैं दोनों क्वेश्चन कराऊंगा। साइज ऑफ बेल्ट आपको कितना दिया है, एस, ये दिया है आपको सिक्स एम एम। ये देखिए ध्यान से, ये देखिए ध्यान से सिक्स एम एम दे रखा है, ठीक है, कितना दे रखा है, सिक्स एम एम। इसके बाद हमें एफ एस दे रखा है, ठीक है, एक सौ आठ न्यूटन प्रति M M square. F S होता क्या है, कोई मुझे बताएगा? एफ एस होता क्या है भाई, ये तो मुझे बता दो, लिखने के लिए तो लिख लेंगे, फॉर्मूले में भी रख देंगे, लेकिन होता क्या है ये? ये होता है परमिसिबल शियर स्ट्रेस, ठीक है, और ये होता है परमिसिबल टेंसाइल स्ट्रेस। ये प्लेट के लिए होता है और ये वेल्ड के लिए होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना, क्योंकि जो वेल्डिंग करेंगे उसमें शियर होगा और प्लेट में टेंशन होगा, तो ये टेंशन के लिए है और ये आपका शियर के लिए, मतलब कटने के लिए है, क्योंकि वेल्डिंग तो कटेगी या उखड़ेगी, तो वही मतलब एक तरीके से शियर होगा, लेकिन प्लेट उखड़ेगी नहीं, वो सीधा फटेगी किसी ना किसी प्लेन पर, यानी टेंशन में फेल होगी, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं जो परमिसिबल टेंसाइल स्ट्रेस होता है वो, ठीक है। तो इतनी वैल्यू हमें दी गई है और साथ ही साथ हमें दोस्तों ये भी दे रखा है लोड, आप लिख लीजिएगा, जो लोड ऐप दे रखा है वो कितना दे रखा है, तो हम ये लिख लेते हैं बीस हज़ार के जी। हालांकि इसको न्यूटन में करोगे तो ये हो जाएगा दो लाख न्यूटन। कैसे हो गया तो मैं इसको लिख देता हूँ, आपका जो वन के जी होता है ना वो nine point eight one newton के बराबर होता है। हालांकि मैंने इसको सीधा दस मान के रख लिया है, इसलिए मैंने इतना मान लिया, ठीक है, क्योंकि डिज़ाइन का केस है तो पॉइंट में वैल्यूज़ तो छोड़िए, हम सीधा वैल्यूज़ नंबर्स में बढ़ाते हैं। जैसे दो सौ नवासी आ रहा है तो हम उसको नब्बे कर लेते हैं, ये ध्यान रखिएगा, है ना। तो ये तो पॉइंट की बात है, तो हमने बढ़ा लिया इतना, हमारा ये न्यूटन हो जाएगा, ठीक है, समझ गए इस चीज़ को। अब इसी लोड के लिए हमें क्या करनी है, डिज़ाइनिंग करनी है, ठीक है। तो डिज़ाइनिंग में देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, अरे भाई साहब भाग जाइए। चलिए अब हम यहाँ पे सबसे पहले डालेंगे हेडिंग डिज़ाइन, है ना। तो डिज़ाइन में देखिए पहला जो हमारा चीज़ होता था वो तो होता था साइज़ ऑफ बेल्ट, तो साइज़ ऑफ बेल्ट तो हमें दिया गया है, उसकी कोई ज़रूरत ही नहीं है हमें, है ना। तो यहाँ पे हम सीधा लिख देंगे कि एस हमें दिया है सिक्स एम एम, ठीक है। इसके बाद दूसरी चीज़ हमारी होती थी दोस्तों कि बेल्ट लेंथ कितनी रखनी है, बेल्ट लेंथ कितनी रखनी है मतलब कितनी लंबाई में वेल्डिंग करनी है, किस साइज़ की करनी है वो तो पता चल गया, लेकिन कितनी लंबाई में करनी है ये ध्यान रखिएगा। तो अगर मैं आपसे ये पूछूं कि कितनी लंबाई में करनी है तो पहले फिगर से इमेजिन करिए चीज़ को और माइंड में बैठाइए कि कितनी लंबाई में करनी है, ध्यान से। तो उसने जो क्वेश्चन में फिगर बना करके दिया वो हमें दिया है कुछ इस तरीके से कि अगर टॉप से तुम देखोगे तो एक प्लेट में वेल्डिंग उसके पीछे की साइड यहाँ कर रखी है और आगे की साइड यहाँ कर रखी है, हालांकि सामने यहाँ नहीं करी हुई है, ठीक है। चलिए, तो यानी कि जो ये ऊपर प्लेट आपकी रखी हुई है ये वाली, ये ऊपर जो प्लेट लगा रखी है, जैसे मान लीजिए मेरा कैलकुलेटर है, मैंने इसको ऐसे रख रखा है, ठीक है। जो नीचे मेरा कॉपी है मान लीजिए गसट प्लेट है और ये मेरा ऊपर जो रखा है एक प्लेट है, तो इसमें आपने यहाँ वेल्डिंग कर रखी है और पीछे यहाँ वेल्डिंग कर रखी है एक प्लेट में, ठीक है। ये वही दिखाना चाह रहा है, हालांकि पीछे का तो दिखेगा नहीं क्योंकि एलिवेशन है। और जो नीचे प्लेट लगा रखी होगी उसमें भी आपने कुछ इसी तरीके से यहाँ कर रखी होगी और यहाँ कर रखी होगी। तो यानी चार जगह वेल्डिंग हो रही है आपकी, ध्यान रखिए कितनी जगह हो रही है, चार जगह वेल्डिंग हो रही है। अगर हम इतनी वेल्डिंग को, इतनी वेल्डिंग को अगर मैं मान लूँ कि ये मेरा एल है, ध्यान रखिए, सपोज करके मैंने मान लिया कि मेरा ये एल है, मतलब इफेक्टिव वेल्ड लेंथ है मेरा सिर्फ और सिर्फ इतना, तो इतना ही इतना मुझे चार बार लेना है, मतलब एक प्लेट की दोनों साइड, फिर नीचे वाली प्लेट के भी दोनों साइड, ये समझने की कोशिश करना, ठीक है। तो यानी इफेक्टिव वेल्ड लेंथ हमारी फोर एल होगी, कितनी होगी, फोर एल, जो टोटल हमारी इफेक्टिव वेल्ड लेंथ होगी। ये तो एक साइड का है, वो भी एक प्लेट का एक साइड, ठीक है। चलिए, तो अब आपको दूसरा जो पॉइंट फाइंड करना है, मतलब दूसरी जो चीज़ फाइंड करनी है वो फाइंड करनी है वेल्ड लेंथ। तो आपका दूसरा पॉइंट क्या हो जाएगा, weld length for maximum weld length, weld length for maximum strength of joint, ठीक है। तो इसके लिए हम करते क्या हैं, जो प्लेट की टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है वो बराबर कर देते हैं फिलेट वेल्ड की स्ट्रेंथ की, ठीक है ना। तो यहाँ पे लिख लीजिए जल्दी से, tensile strength of plate is equal to strength of fillet weld. ये क्यों करते हैं ये भी सबको पता होगा, हालांकि इसको बार-बार रिपीट करने की मुझे ज़रूरत है नहीं, ठीक है। स्ट्रेंथ ऑफ फिलेट वेल्ड, क्योंकि जो कंटिन्यूसली देख रहे हैं उन्हें सब पता है, और जो बीच में आए हुए हैं मतलब डायरेक्ट वीडियो में घुस गए हैं, बस अब देखने लग गए हैं, अच्छी बात है आप देखिए, लेकिन स्टार्टिंग से देखिए, ज़्यादा आपको समझ में आएगा, है ना। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि प्लीज़ आप प्लेलिस्ट जाइए, जो प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है वहाँ पे सीक्वेंस में देखिए, एक लाइन से आइए, बहुत मज़ा आएगा, वास्तव में मज़ा आएगा, है ना, ठीक है। तो आप प्लीज़ इतना ज़रूर करना, ठीक है। अगर आप देख रहे हैं बीच से बहुत अच्छी बात है, बट आप जब पढ़ना चालू करें तो स्टार्टिंग से करें, ठीक है, यहीं से मत कंटिन्यू करने लग जाना, वरना फिर बहुत सारी प्रॉब्लम होंगी, ठीक है। चलिए, तो आपको ये केस लेके चलना होता है। प्लेट की टेंसाइल स्ट्रेंथ को हम पीटी से लिखते हैं, जो कि हमारा होता है F T into B into T, और ये जो वैल्यू होती है वो होती है K into S into L into हमारा एफ एस। समझे इस चीज़ को कि नहीं समझे, ठीक है। तो ये जो मेरा एल है दोस्तों, ध्यान रखो, ये तो मेरा सिर्फ और सिर्फ इतना है, ये जो मेरा एल है वो तो मैंने सिर्फ इतना माना है। हालांकि मुझे जो पूरी की पूरी वेल्ड लेंथ चाहिए होगी वो मेरी कितनी होगी, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, जो मेरी टोटल वेल्ड लेंथ होगी, टोटल वेल्ड लेंथ होगी वो तो मेरी कितनी हो जाएगी, फोर एल हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी। और ये कैसा है, effective, total effective weld length, ठीक है, फोर एल। तो एक्चुअल में जब हम ये फॉर्मूला यूज करते हैं तो इस एल की जगह पे हम कौन सी वैल्यू रखते हैं, आप सबको पता है कि नहीं पता है? अरे इस एल की जगह पे हम कौन सी वैल्यू यूज करते हैं, टोटल इफेक्टिव वेल्ड लेंथ ही तो यूज करते हैं। तो हमें इस एल की जगह केवल एल ना रख करके फोर एल रखना होगा, ये ध्यान रखना। हमें इस एल की जगह एल ना रख करके फोर एल रखना होगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। ये सबसे बड़ी कन्फ्यूजन है बच्चों में, ठीक है। तो अब एफ टी का वैल्यू डेढ़ सौ, बी का वैल्यू आपको दे रखा है क्या, बी का वैल्यू कितना दे रखा है जल्दी बताओ मुझे, एक सेकंड, ये देखिए ध्यान से थोड़ा सा, ये देखो एफ टी का वैल्यू तुम्हें दे नहीं रखा क्या, ये दे रखा है डेढ़ सौ। अब एक चीज़ मैं तुमसे और कुछ अगर बोलना चाहूँ ना तो तुम ध्यान से देखो यार कि इसमें हम प्लेट की टेंसाइल स्ट्रेंथ निकालें या फिर ना निकालें इस क्वेश्चन में। तो मैं तो ये कहूँगा यार ना निकालो, क्यों? क्योंकि हमें तो लोड दे रखा है ना, तो हम क्यों निकालें, है ना, हम क्यों निकालें प्लेट की टेंसाइल स्ट्रेंथ, हम तो इसी लोड को ही मान लेते हैं ना कि इतना हमारा लोड आना है प्लेट पे मैक्सिमम से मैक्सिमम, तो इसी को इसकी स्ट्रेंथ मान लेते हैं। तो आपने ये फॉर्मूला लिख रखा है, अच्छी बात है, ये जो फॉर्मूला आपने लिख रखा है अच्छी बात है, लेकिन इस पूरे की वैल्यू आप सीधा क्या मान लो, जो आपका ये दे रखा है ये मान लो, ठीक है, यानी आपका जो पूरा का पूरा लोड है वो मान लो, ठीक है। ये गलत नहीं है, कुछ लोग अगर ये सोचे सर ये गलत है, नहीं है गलत, क्योंकि जो लोड दे रखा है इस प्लेट पे वो एक्चुअल में इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ ही है। तो आप इसको कितना लिख लोगे, दो लाख था ना, कितना था, हाँ दो लाख न्यूटन, ठीक है। तो ये मैंने इसकी स्ट्रेंथ रख ली, समझ गए कि नहीं समझ गए। चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं। के का वैल्यू जीरो पॉइंट सेवन, एस का वैल्यू सिक्स दिया है, एल आपको फोर एल रखना है, ध्यान रखना कितना रखना है, four L into F S का वैल्यू एक सौ आठ हो जाएगा। तो यहाँ से जो आप एल का वैल्यू निकाल लेंगे वो एल का वैल्यू आपका कितना आएगा, जल्दी से मैं इसको कैलकुलेट कर देता हूँ। तो ये हो जाएगा दो लाख, यानी पाँच जीरो डिवाइड करना है किससे, zero point seven into six into one zero eight से, इंटू वन जीरो एट से। तो ये वैल्यू कितना आएगा, एक सेकेंड मैं इसको ना डिवाइड करता हूँ, दो लाख को मैंने डिवाइड करा, ठीक है, इसके बाद किससे डिवाइड करा, zero point seven into six into one zero eight, और मैंने यहाँ पर ना फोर से मल्टीप्लाई और करना चाहिए था मेरे को, चलिए मैं फोर से मल्टीप्लाई और कर देता हूँ इंटू फोर, अब ब्रैकेट क्लोज करता हूँ, तो अब मेरा वैल्यू आएगा एक सौ दस दशमलव दो दो, ठीक है, क्योंकि मैंने फोर से मल्टीप्लाई नहीं कराया था, अरे सीधा मैंने इसमें इस पूरे से भाग दिया है, तो मेरा जो वैल्यू आ रहा है एक सौ दस दशमलव दो दो एम एम आ रहा है। ये मेरा एल का वैल्यू है। तो तुम क्या समझे, ये एल क्या है तुम्हारा, इफेक्टिव वेल्ड लेंथ है। क्या है, इफेक्टिव वेल्ड लेंथ। और ये जो effective weld length capital L है ना, वो सिंगल इसका है। अगर इसके पीछे करना है तो एक एल और करना पड़ेगा। मतलब ये अगर तुम्हारा कितना आ रहा है, 110 आ रहा है, तो 110 एम एम तो तुम्हें ये करनी ही करनी है इतनी। इसके पीछे वाले में भी 110 करनी पड़ेगी, जो नीचे प्लेट लगा रखी है उसके दोनों साइड भी 110 10 करनी पड़ेगी। यानी टोटल कितनी करनी पड़ेगी अगर मैं आपसे पूछूं तो कहेंगे सर 440 एम एम के करीब तो करनी ही पड़ेगी। समझे कि नहीं समझे? तो ये मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। तो हमने एक की निकाल दी, काफ़ी है हमारा। अरे हमने जो इफेक्टिव वेल्ड लेंथ निकाल दी वो एक साइड की निकाल दी, बस हमारा यहाँ तक काम खत्म हो गया। ये इफेक्टिव है। अगर कोई एक्चुअल भी पूछ लेना आपसे तो आप एक्चुअल भी निकाल देना, क्योंकि ये एक साइड की है तो एक साइड के लिए हम कितना जोड़ देंगे, हमारा एस जोड़ देंगे इसमें, यानी कि एक सौ दस दशमलव दो दो प्लस एस जोड़ देंगे। और एस का वैल्यू छः है तो एक सौ सोलह दशमलव दो दो एम एम आपका ये जो वैल्यू है वो हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? जो एक्चुअल वैल्यू हो जाएगा कितना हो जाएगा, एक सौ दस दशमलव दो दो एम एम। ठीक है, बताइए यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम हुई? अरे मुझे नहीं लगता भाई किसी को कोई प्रॉब्लम हुई होगी। ठीक है, किसी को कोई प्रॉब्लम हुई नहीं हुई होगी, बिल्कुल भी प्रॉब्लम यहाँ तक किसी को नहीं हुई होगी। तो ये हमारा आ चुका है एक साइड का। अगर मैं इसकी अरेंजमेंट दिखाऊं तो ध्यान से देख लेना, इसकी जो मैं अरेंजमेंट दिखा रहा हूँ वो तुम्हें ध्यान से देखनी है। मैं इसकी अरेंजमेंट बना करके बता देता हूँ अरेंजमेंट कैसे बनेगी। इसकी अरेंजमेंट ये बनेगी, अगर तुम प्लान देख रहे हो ना तो ये तुम्हारी प्लेट है इस तरीके से, ये प्लेट थी तुम्हारी, ये मैंने इसको कट करके दिखाया सपोज करके। तो मैंने ये जो वेल्डिंग करी हुई है ना एक साइड की, बस केवल इतनी वेल्डिंग की बात कर रहा हूँ मैं, बस इतनी। ये जो मैंने यहाँ से यहाँ तक की वेल्डिंग कर रखी है ये ये मेरी है दोस्तों एक सौ दस दशमलव दो दो एम एम। ये मैं इफेक्टिव की बात कर रहा हूँ, केवल एक साइड की। हालांकि आपने चार जगह करी हुई है, चार जगह वेल्डिंग कर रखी है, तो एक सौ दस दस दशमलव दो दो चार जगह तुम्हें करनी पड़ेगी, बट पूरा दिखाने की ज़रूरत नहीं है, तुमने एक कर दिया बहुत है। ठीक है, समझ गए? तो ये तुम्हारा हो जाएगा अरेंजमेंट, ठीक है, जो कि तुम्हें इतना कर देना था। ठीक है, अब तुमसे मैं यहीं पे अगर एक चीज़ और पूछ लूँ कि मुझे लैप लेंथ और बता दो, अगर मैं तुमसे यहीं पे पूछ लूँ कि लैप लेंथ तुम मुझे और बता दो कितना होगा, तो मुझे लैप लेंथ और बता दो, तो बताओ जल्दी से कि लैप लेंथ क्या हो जाएगा। तो लैप लेंथ तुम्हें पता है कि यार ये लैप लेंथ है यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस, तो ये लैप लेंथ कहीं ना कहीं इसी के तो बराबर है, मतलब एक सौ दस दशमलव दो दो एम एम, तो ये लैप लेंथ हो जाएगा। बस अब आपको एक काम और करना होता है, स्पेसिफिकेशन चेक करने होते हैं। तो एक चीज़ ध्यान रखो, प्लेट की थिकनेस नहीं दी तुम्हें, प्लेट की थिकनेस तुम्हें नहीं दी है, सीधा दे दिया था कि ये लोड इतना आ रहा है, ये लोड इतना आ रहा है, ठीक है। प्लेट की थिकनेस तो मैं दी नहीं थी इस क्वेश्चन में, तो जब प्लेट की थिकनेस नहीं दी तो स्पेसिफिकेशन कैसे चेक कर लोगे, क्योंकि किसी में प्लेट का पाँच गुना लेना है, किसी में प्लेट का आपको सोलह गुना लेना है, तो प्लेट की थिकनेस ही नहीं दी तो स्पेसिफिकेशन लगा के क्या करोगे। तो इसको यहीं स्टॉप कर देना है, इसको यहीं स्टॉप कर देना, यहीं पर आपका ये पूरा का पूरा क्वेश्चन फिनिश होता है, ध्यान से, ठीक है। समझ गए इस चीज़ को। चलिए, तो आई होप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा। हालांकि अगर तुम्हारे बुक में ना जो मैंने यहाँ एक्चुअल वैल्यू लिखाई हुई है, इसमें टू एस जोड़ के दे रखा है, इसमें अगर टू एस जोड़ के दे रखा है ना तो कंफ्यूज मत होना, मैं बता रहा हूँ आप लोगों को कि वो गलत है एक तरीके से, मेरे अकॉर्डिंग सोचोगे तो। उन्होंने टू एस ले रखा है, ठीक है, उन्होंने जो टू एस ले रखा है, पता कैसे ले रखा है। अगर मैं तुमसे यही कहूँ कि भाई ये तो मेरी इफेक्टिव है, अगर मैं एक्चुअल निकालूँ तो क्या क्या होगी मेरी, तुम तुम कहोगे सर एस और बढ़ जाओ तुम यहाँ पे इतनी, अब तुम्हारा ये एक्चुअल हो जाएगा। तो मैं इसमें एस जोड़ूंगा तभी तो मेरा एक्चुअल आएगा। लेकिन पता है वो क्या करते हैं, वो एस यहाँ का जोड़ देते हैं और एस यहाँ का जोड़ देते हैं और फिर कहते हैं कि अब एक्चुअल है। भाई ये कैसा एक्चुअल है यार, अरे ये कैसा एक्चुअल है। अगर तुम उसमें ये इंक्लूड कर दो और तब हम माने कि हाँ यार अब तुम सही कह रहे हो, मतलब दो सौ बीस दशमलव और फिर बारह करो तो हम कम से कम ये माने कि जो तुमने ये एक्चुअल वेल्ड लेंथ बताई हुई है वो एक प्लेट के दोनों साइड की बताई हुई है, तो वो गलत है, ठीक है, वो ध्यान रखना। ये तुम इतना काट लेना जो मैंने तुम्हें एक्स्ट्रा बना के बताया ना अभी, ये वाला ये वाला ये वाला, इतना ही रहने देना, ठीक है। चलिए, और कहीं कहीं एस भी जोड़ते हैं, कहीं कहीं टू एस भी जोड़ देते हैं, तो वो गलत है, वो गलत है, ये ध्यान रखना, ठीक है। जो बुक में तुम्हारा दिया होगा ना एक्चुअल, वो इफेक्टिव में टू एस करके देते हैं तो वो गलत होता है। अगर एक साइड के लिए ले रहे हैं, दोनों साइड के लिए ले रहे होंगे तब गलत नहीं होगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो ये दोस्तों एक सिंपल सा क्वेश्चन था दूसरा, जो कि आई होप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए इसका स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से, फिर हम बढ़ते हैं हमारा जो अगला क्वेश्चन है उसकी ओर, ठीक है। कोई कन्फ्यूज़न, कोई दिक्कत, प्रॉब्लम कुछ भी हो तो बेझिझक तुम्हें क्या करना है, कमेंट करना है, ठीक है। चलिए तो इसको मैं रख देता हूँ साइड में, और अब जो हमारा अगला क्वेश्चन है उसकी ओर हम बढ़ते हैं, ठीक है। अब आप इसमें कहेंगे सर आपने तो ऊपर भी जगह नहीं छोड़ी, क्या करें हम, पता है क्वेश्चन डिज़ाइन कर रहे थे तो हिंदी में लिख लिए, फिर हमें याद आया कि इंग्लिश भी लिखना है, तो फिर इंग्लिश यहाँ लिखते तो ख़राब हो जाता, फिर हम ऊपर ही लिख दिए, है ना। तो क्वेश्चन बिल्कुल सेम वही है जो आप पिछला क्वेश्चन करे हुए हैं, ठीक है, समझ गए। बस इसमें थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज है। उसमें पता है क्या पूछा है, इसमें पूछा है जोड़ का चढ़ाव ज्ञात कीजिए, यानी लैप ऑफ जॉइंट पूछ रहा है, यानी ये लैप कितना करना है, यहाँ से ये कितना करना है। तो बस काम तो सब वही करना है, बस आंसर बाद वाला देना है, ये आप ध्यान रखिएगा, है ना। तो मैं पढ़ भी देता हूँ इस क्वेश्चन को जल्दी से। बोला है in the given figure two thinner plates are welded on either side of a thicker plate, यानी कि एक मोटी प्लेट के ऊपर और नीचे दो थिनर प्लेट आपने कनेक्ट कर रखी है, ठीक है। If the S is equal to six M M, मतलब साइज ऑफ वेल्ड अगर सिक्स एम एम है, then find the required lap length, ठीक है। लैप लेंथ क्या होनी चाहिए आपको ज्ञात करनी है, ठीक है। बोला है दिए गए चित्र में एक मोटी प्लेट के दोनों ओर दो पतली प्लेटें वेल्ड द्वारा जोड़ी गई हैं, यदि वेल्ड का माप इतना हो तो जोड़ का आवश्यक चढ़ाव ज्ञात कीजिएगा। कुछ नहीं है, सिंपल क्वेश्चन है, सभी लोग कर लेंगे मेरे हिसाब से। तो मैं सबसे पहले लिख देता हूँ साइज ऑफ वेल्ड कितना दिया है, साइज ऑफ वेल्ड यानी एस का वैल्यू, तो ये आपका सिक्स एम दे रखा है। अगर आपको एफ एस नहीं दिया तो आप मान सकते हो 108 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, ठीक है। एफ टी का वैल्यू 150 न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर, ठीक है। चलिए इसके बाद अब आपको कुछ भी नहीं करना, वही सिंपल काम डिज़ाइन वाला, वही सिंपल काम डिज़ाइन वाला करते रहना है। तो पहला क्या होता है, साइज ऑफ वेल्ड निकालना। तो साइज ऑफ वेल्ड एस तो हमें दे रखा है सिक्स एम एम। दूसरा क्या होता है, दूसरा होता है वेल्ड लेंथ निकालना। क्या निकालना, weld length for maximum strength. तो क्या करते हैं, प्लेट की टेंसाइल स्ट्रेंथ को बराबर करते हैं। हालांकि प्लेट की टेंसाइल स्ट्रेंथ निकालने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि उस पर लोड कितना आ रहा है वो दे रखा है हमें, तो यही हम स्ट्रेंथ मान लेंगे पीटी की, ठीक है, समझ गए। तो प्लेट की टेंसाइल स्ट्रेंथ कितनी हो जाएगी, ये हमारी कितनी दे रखी है तीस हज़ार, तो हम तीस हज़ार ले लेंगे, लेकिन ये केजी में है, न्यूटन के लिए क्या करेंगे, दस से गुणा करा देंगे, ठीक है। तो ये अब न्यूटन हो गया। तो प्लेट की टेंसाइल स्ट्रेंथ ये, एक सेकंड दोस्तों, चलिए कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। सॉरी फॉर नॉइज़, अलार्म बजने लगा मॉर्निंग का, है ना, तो उसकी वजह से ये थोड़ा सा नॉइज़ आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, कम हो गया। चलिए हम बात कर रहे थे दोस्तों कि हमें करना क्या है इसके लिए, जो प्लेट की टेंसाइल स्ट्रेंथ है उसको बराबर करना है, ठीक है। तो आप ही लोग लिख लीजिएगा, tensile strength of plate is equal to strength of fillet weld, ठीक है। मैंने पीछे डिटेल में लिख दिया तो मैं इसलिए नहीं लिख रहा हूँ, आप सबको ये पता होगा, ठीक है। तो ये तुम्हारा इतना हो जाएगा is equal to strength of fillet weld लेनी है, तो आप स्ट्रेंथ ऑफ फिलेट वेल्ड कितनी लोगे, वही K into S into L into F S. बस ध्यान ये रखना कि के का वैल्यू जीरो पॉइंट सेवन होगा, एस का वैल्यू छः होगा, लेकिन जहाँ तुम एल रखोगे, ये एल होता है इफेक्टिव वेल्ड लेंथ, तो इसमें भी इफेक्टिव वेल्ड लेंथ चार होंगी। अगर तुम इसको यहाँ से यहाँ तक एल मान रहे हो तो ऐसे ही एल चार होंगे आपके, एक प्लेट के दोनों साइड, फिर नीचे लगी हुई प्लेट के भी दोनों साइड, ठीक है। तो यहाँ तुम फोर एल रखोगे इंटू एक सौ आठ कर दोगे और ये तुम्हारा हो जाएगा कितना, तीन लाख, ठीक है, तीन लाख, ठीक है। अब यहाँ से एल का वैल्यू कैलकुलेट कर लेना, तो मैं इसका डायरेक्ट वैल्यू आपको बता देता हूँ, ठीक है ना। एल का वैल्यू जो आएगा इफेक्टिव वाला वो आएगा one sixty five point three four M M, ये इफेक्टिव आ गया आपका, है ना। इफेक्टिव मतलब इतने का आ गया, ठीक है। तो ये तुम्हें कर लेना है और यही इफेक्टिव तुम्हारा लैप हो जाएगा, यही तो तुम्हारा लैप हो जाएगा। तीसरा तुम्हें निकालना है लैप, लैप ऑफ जॉइंट, तो यही तो तुम्हारा लैप हो जाएगा। अरे तुमने ये जो वेल्डिंग कर रखी है यहाँ से यहाँ तक, ये देखो ये तुमने कितनी कर रखी है, एक सौ पैंसठ दशमलव तीन चार एम एम में। ये इफेक्टिव है और यही इफेक्टिव जो वन फेस का या एक साइड का जो बेल्ट लेंथ होता है वही तो तुम्हारा लैप कहलाता है। तो यही तुम्हारा लैप हो जाएगा कितना, एक सौ पैंसठ दशमलव तीन चार एम एम, ठीक है। तो ये तुमसे पूछ रहा था कि लैप कितना होगा, तो पता है सिंपल सा क्वेश्चन था। अगर एस एस सी में भी पूछ लेता ना तो तुम देख के बता के चले आते कि अरे ऐसा होगा। कुछ नहीं करना, कैलकुलेटर ही तो उठाना था भाई, कैलकुलेटर ही उठाना था, इसमें भाग देना था इन वैल्यूज़ का, सीधा आ जाता तुम्हारा आंसर, है ना। तो एस एस सी में भी पूछ लेता ना तब भी तुम करके चले आते, ठीक है। बट पढ़ाया मैंने होता तब ना, ठीक है। चलिए, तो ये तुम्हारा तीसरा क्वेश्चन भी दोस्तों यहाँ पे फिनिश होता है। कुछ इस तरीके से तुम्हें ये क्वेश्चन करना था। अब कल के लिए भी मैं कुछ क्वेश्चंस लेके आया हूँ, हालांकि मन तो है कि अभी करा दूँ, लेकिन थोड़ा सा इससे बहुत अलग है वो क्वेश्चन, ठीक है ना। और कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है भाई, कैलकुलेशन वाले तो देखिए सब कर लेते हैं, सब करा भी देते हैं, लेकिन आपको थोड़ा ऐसे क्वेश्चंस पर भी अटैम्प्ट करना है जो थोड़ा कॉन्सेप्चुअल हैं, कुछ सीखने को मिल रहा है उन क्वेश्चन से, उन क्वेश्चंस को भी करना है, ठीक है। क्योंकि कैलकुलेशन वाले हर कोई करा देता है और कैलकुलेशन वाले करने में हमें मज़ा भी आता है, ठीक है। तो अच्छी बात है कैलकुलेशन वाले करिए, एक क्वेश्चन को ही कई बार लगाइए, ठीक है, लेकिन इतना ज़्यादा भी मत लगाइए कि कॉन्सेप्ट वाले ही छोड़ दें, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन ज़रूर लगाया करें। तो इसमें हमें बहुत कुछ सीखने को मिला, ठीक है। इसमें हमें जो प्लेट पे आ रहा लोड दे रखा था उस लोड को ही हमने टेंसाइल स्ट्रेंथ मान लिया है उसका, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो ये दोनों क्वेश्चन तुम्हारे फिनिश होगा, दूसरा और तीसरा। अब कल मैं एक क्वेश्चन और लेके आऊँगा, ठीक है, जो कि आपका आगे नोटेड है। देखिए ये चौथा क्वेश्चन भी कराना है मुझे, अभी ये पांचवा क्वेश्चन भी कराना है मुझे, है ना। और फिर मैं आपको कराऊंगा वो वाले क्वेश्चन जो मैंने तुम्हें बताए थे डिज़ाइनिंग के पहले, ठीक है, कि मैं कराऊंगा लेकिन वो कराए नहीं थे, तो वो मैं लेके आऊँगा, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं बहुत जल्द जो हमारा अगला वीडियो होगा उसमें, और आई होप आप सभी को ये जो क्वेश्चंस मैंने कराए हैं सबको समझ में आ गए होंगे, ठीक है। चलिए, अगर यहाँ थोड़ा दिक्कत हुई होगी कि सर आप टेंसाइल स्ट्रेंथ निकाल रहे थे ये F T into B into T, तो एक्चुअल में इसी के वैल्यू ही तुम्हें ये दे रखा है डायरेक्ट, ठीक है। हम कैलकुलेट भी कर लेते अगर हमें थिकनेस दी होती और प्लेट की चौड़ाई तो निकाल लेते, कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है। लेकिन उसने पहले से दे रखा है कि प्लेट पे इतना लोड आ रहा है, तो उसी को हम क्या कर लेंगे, स्ट्रेंथ मान लेंगे, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं बहुत जल्द जो हमारा अगला वीडियो होगा उसमें, ठीक है। Thank you.